जिस बात को जॉन ने कहां आउन स्क्रीन अपनी वही बात उन्होंने जूम पर एक्स्क्लूजवली दहरा दी जॉन ने रिवील कर दिया है कि उनकी फिल्म की दो दो आइटम क्वीन्स में से आखिर वो कौन है जिसने लूट लिया है उनका दिल प्रियंका चुपडा के फिर्स्ट एवर आइटम नामबर बबली बदमाश से बढ़ जाती है उनके दिल की धड़कन या फिर किसी लैला के नाम पर धड़कता है उनका दिल तो जॉन का जवाब है कि वो कोई देसी गर्ल नहीं बलकि वो तो है एक विदेशी गर् Tushar and me were the biggest promoters of the song. We were the biggest promoters, two of us. When I think Ekta also was like, what do we do? Tushar was actually, Tushar and me both, Tushar and me both, how you and Tushar were like watching up from my side, he was telling us from his side. जी हाँ, Shoot Out at Vardala के song में लैला की जिस अदा पर फिदा दिखने हैं John Abraham और Tushar कपूर, वही Sunny Leone हैं इन दोनों स्टास की फेवरिट. लेकिन अगर आपको ऐसा लग रहा है कि कहीं John और Tushar की बात को तोड मरोड के तो पेश नहीं किया जा रहा है, इसलिए अब आप खुद ही सुन लीजे कि किस बात पर खुद John ने छेडा है, देशी गर्ल का जिक्र. पर बाद में Priyanka के आइटल नंबर को छोड खुद ही द वाट जान, जो बात John कहते कहते रुग गए, वो Tushar ने पूरी भी कर दी. You're asking over Leila first. Well, अब John और Tushar, बबली बदमाश से ज्यादा, लेला के दीवाने क्यों हुए जा रहे हैं? ये तो इन दोनों स्टास ने हमें नहीं बताया, पर ये प्रिटेंड जरूर किया कि जैसे Sunny के सौंग को बहतर बताने के लिए, हमने उनके मूँ में ये वर्द डाल दिये हूँ. अब लेला को शूट आट वड़ाला का आंथम सौंग करने के बाद, जॉन और Tushar ने लेला का कुछ ऐसा गुंगान शुरू कर गिया कि रुखने का नाम ही नहीं लिया है. Sunny, I mean, more than us, she was clear that she wanted to do this song. I think that that's the biggest positive that I can think about when you think about the song is that she was the one who was offered and when she was offered after that she kept in touch, she followed up and she said that when are we shooting, when are we shooting, when are we shooting. Just go through, she's so clear that this is where I fit in, this is what I want to do and this is why I want to be a part of this film. I know, I came when I said to Tushar, the first thing she said was thank you for allowing me to be a part of this song. I was like wow, I was like how do you know, I mean, do you understand Bollywood music? I was like how do you know that this is gonna be a good song, whatever, whatever. She loved it. She loved it, yeah. It's the sound of it. वैसे एक दूसरे की तारीफ करने की ये आग दोनों तरफ लगी है, जहां एक तरफ जॉन और तुशार नजर आ रहे हैं लैला के दिवाने, वहीं ये लैला भी जॉन की कोई कम दिवानी नहीं है. यानि जॉन की भी उतनी ही दीवानी लैला हैं, ये लैला, जितने जॉन और तुशार इस लैला के दिवाने हैं. लेकिन अगर आप इसे लैला और बबली बदमाश के बीच की कोई टकर समझ रहे हैं तो जरा ढहर जाईए, क्योंकि जॉन और तुशार के इंकैंडिड रेवलेशन्स का ये पूरा चकर तो आपको तभी समझ आएगा, जब आप न्यूस हेड मधुरीता मुखरजी के साथ इन दोनों स्टास की पूरी मलाखात देखेंगे, इसलिए किसी नतीजे पर पहुँचने से पहले कीजिए इस एक्स्क्लिजिव इंटिव्यू का इंतजार बियरो रिपोट, जून, मुंबाइ